एन्टी ए यूजी नेट यहनी निमीजी नेट डाउनलोड इट उन गूगल प्लेश टॉर हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज हम डेटा इंटरपेटेशन के अंदर बेसिक कोंसेप्ट के वारे में बात करने वाले हैं जैसे कि अडीशन हो गया एवरेज हो गया निकलता है देखी वैसे जब हम डेटा इंटरपेटेशन का कोशन करते तो उसमें काफी टाइम लग जाता है तो इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि किस तरह से हम कम से कम समय में अच्छे से अच्छा कोशन कर सकें तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से द क्यार की है इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको और 10 यूनिट के वीडियोस देंगे एड़ फ्री वीडियोस आपको मिलने वाली हैं इसके साथ नमबर 3 पर हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक सभी सिंट के कौश्चन पेपर हिंदी इंगिर्ज में विदांसद की आपको मिलने इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक teaching के question अलग देंगे research के अलग देंगे communication कहलाने देंगे इस तरह से सभी unit के question आपको अलग-अलग मिलेंगे इसके साथ दोस्तों हम आपको most repeated होने वाले question के वाले में बताएंगे पलस में आपको notes भी देंगे इसके साथ दोस्तों फरी में हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक old year question paper second भी देंगे with answer की और इसके साथ दोस्तों हम आपका live mock test लेंगे YouTube पे तो दोस्तों अगर आपको एक कोर्स जोइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी WhatsApp नमर पे message कीजिए या फ तरीका है हमारा जो चलता हुआ आ रहा है traditional method इन सभी को 512 को जोड़ा फिर 1709 को जोड़ा उस तरीके से हम जोडते हुए जाते हैं लेकिन एक और जो तरीका है उस तरीके से हम किस तरह से जल्दी से जल्दी जोड़ सकते हैं वो हम देखेंगे दोस्तों जो दूसरा तरीका ह है वो round figure का तरीका है रांड figure के अंदर क्या होता है दोस्तों हमेरे हमें जो value दी हूई है उसके आज पास की value लेते जो हमें stable कर सके अब देखें 512 है 512 को हम लिख सकते दोस्तों 501 टाइम के लिए हम इसे लिख देते हैं उसके बाद में है 1709 इसको हम लिख देते हैं 1700 यहा पस्थानी से कोशन कर शके के उसके बाद में जैसे हमारे पास तेरा सो पांच तो इसको लिख देते हैं अब देखी इनको हम प्लस करने की कोशिश करते हैं यह देखिए कोशिश करने के के हां जया है और अब पर हो जाएगा और अब क्या रहे गया हमारे पास एक बाईस्कों रहे गया प्लस करेंगे तो यह हमारे पास कितना आजाएगा यह आजए ungefगी दो और आठ कितना होगा जिरो असिल एक दो एक तीन और यह यह हजार हो जाएगा अब देखी जो हमारा आंसर है जो अप्सन दिए उनमें देखते कहां पर भी मैच करता है अब यह देखे यह 1266 है यह तो बहुत कम है फिर 8725 है यह भी नहीं मैच कर रहा यह भी नहीं कर रहा अप्सन नमबर ए है 9636 है यह इसके पास जा रहा है तो इसका जो आंसर वो क्या होगा दोस्तों यह हो जाए और डियाई के अंदर क्या होते है ज्यादा तर हम बिल्कुल एक्यूरेट आंसर नहीं निकलते इसके अंदर हम Samahawnov पे ज्याद तर डियाई के कौशन किए जाते हैं तभी हम जल्दी से जल्दी कोश्चन निकाल सकते हैं अगर हम डियाई के अंदर बिल्कुल accurate कोश्चन निकालने की कोश्चिस करे तो बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है और आगे की जो वीडियो दोस्तों उसमें मैं और भी ट्रिक बताऊंगा जैसे percentage और रेसो को लेकर तो अचलिए दोस्तों अब हम आगे कोश्चन देखते हैं दोस्तों अब बात करते हैं हम average की देखे डियाई के अंदर बहुत ज्यादा average निकालनी पड़ती है हमें तो इसके बारे में पता होना जिरूरी है देखे एवरेज हम एक तो जो हमारा traditional method है यानि की 185 को जोड़ना फिर 225 को जोड़ना इन सभी को एक एक करके जोड़ना तो उसमें क्या है की ज्यादा time लग सकता है लेकिन उसको छोड़ कि हम किस तरह से जल्दी से जल्दी इस question को निकाल सकते है वो हम देखेंगे और देखे यहां पर हमने एक question दिया हुआ है कि राहुल ने 10 दिनों में 90 रुपई कमाई है राहुल ने तो इसमें ये देखना कि average उसने एक दिन में कितने रुपई कमाई वो हमें देखना है देखे इस question को हम जल्दी से जल्दी कैसे करेंगे ये देखते हैं देखे इसके अंदर जो यूज करेंगे हम एक तो जो पिछला जो हमने question किया था round figure का उस तरह से ही इसको करने की कोशिस करेंगे इसमें थोड़ा सा अलग है वो देखते हैं क्या है इसमें देखे यहां पर आप 185 है, 225 है, 195 है, 210 है, 207 है तो यहां पर इन सभी के common की एक digit ले लेंगे common की digit जैसे कि हमान के चलते हैं 200 200 इनके बीच की संख्या है दोनों ये देखे 185 हो गया, 205 हो गया, 215 हो गया, 215 हो गया 185 है, 200 से कम है या जादा है, तो यहां पर हम लिख लेंगे यह हो गया, 15, माइनस 15 में, फिर 225 है, यह पलस के 25 है और फिर 195 है, यह माइनस के 5 है, इस तरीके से सभी के सभी हम लिख लेंगे जैसे 210 है, यह 10 ज्यादा है, 200 से यह सभी हमने यहां पर लिख लिए फिर क्या करेंगे कि जो कट रहा है उनको काट देंगे जैसे कि यह है माइनस के 15 और यह है पलस के 15 यह कट हो गया यह देखें माइनस के 10 यह 10 है यह कट हो गया अब उसके बाद में देखें जैसे यह माइनस के 5 है यह पलस के 5 है यह कट हो गया हमारा और यह देखें यह माइन हमारे पास रहे गया और आगे क्या करेंगे ये देखे एक दो तीन चार यानि कि दस है तो दस गुना में 200 हम कर देंगे दस गुना में 200 कर दिया तो ये कितना आजाएगा हमारे पास 2000 यहां पर आजाएगा 2000 और पलस में ये जो 30 था तो 2030 को जब हम 10 से डिवाइड करेंगे तो कितना है जहाँ 203.0 यानि कि 203 रुपे वो डेली के कमाएगा यहां से हम इस तरह से एवरेज निकाल सकते हैं तो दोस्तो एक ये वी तरीका है जल्द से जल्द कोशन निकालने का और कई दोस्त तो ये सोचते कि नहीं हमें तो जो हमार ट्रेडिशनल में तरह वही यूज करना है तो आप वो भी यूज कर सकते हैं जैसा आपको अच्छा लगे उस तरह से आप कर सकते हैं ये हमने आपको एक तरीका बताया है चले अब हम अगला कोशन देखते हैं अब परसेंटेज की बात आती है दोस्तो परसेंटेज हम Rahian में औरडी पता हलं तो यह चीजी आपको याद होने चाओ यह बेसिक चीजी देख़े। जैसे 1 बंटे दो होता की इकवल यह होता है 50 परसेंट के बेराबर होता है इसी तरीकिोंटेख से जैसे 1 व कशीयार होता है 25 परसेंट के बाबर होता है यह साय्द आम सभी लोगों को पता होगा एक वटे च्यार 25% के एकवल कैसे होता है देखे मैं बता देता हूँ एक वटे देखे एक वटे च्यार गुना में 100 करेंगे percentage निकालने के लिए क्या करते हैं multiply by 100 करते हैं च्यार को जब इसे कट करेंगे तो कितना आ जाए 25% आ जाएगा तो यहाँ पर हमने एक से लेके 20 तक यहाँ पर यह दिये हुए एक वटे दो कितना होगा 50% होगा एक वटे 33.33% होगा तो यहाँ पर हमने यह सभी दिये हुए अगर आप चाहे तो इनको याद कर सकते हैं कई बार ऐसे आ जाता है हमारे exam के अंदर जो answer आता है एक वटे 8 आता है और एक वटे 8 को जब हम निकालते हैं गुना में 100 करके निकालते हैं तो उसमें क्याएगे time लगता है लेकिन अगर हमें याद हो यहाँ से हम याद कर ले तो क्यों answer दे सकते हैं जल्दी से जल्दी एक question यह दिया हुआ होता है जैसे की A का B percent कितना होगा परतिसत की मातरा हमें निकालनी होती है जैसे की 500 का 15 परतिसत कितना होगा इस तरह से हमें question में देखने को मिलता है तो इस दुरान हम कैसे निकालेंगे जो हमारी कुल रकम जो होती है डिजिट जो होती है और plus में जो ह हमारे percentage निकाल नहीं होते हैं उसको multiply करते हैं यह देखिए अब देखिए 500 का 15% कैसे निकालेंगे हम 500 हमने लिख लिया गुना में हमने 15 लिख लिया और बटे में 100 लिखेंगे अब देखिए 20 से 20 कट की 15 55 75 यहां पर इसकी value आज जाएगी तो इस तरह से हम इसकी percentage निकाल सकते हैं percentage की value निकाल सकते हैं तो यह basic चीजी है दोस्तो बिलकुल basic चीजी होती है जो हमें पता होना ज़रूरी है दोस्तो percentage निकलने का एक तरीका और भी है देखिए इसके अंदर क्या होता है जैसे 500 है 500 का 1% हम सभी को पता है इसका क्या होगा 1% कितना होगा 5 हो जाएगा और 10% कितना होगा वो होगा 50 हो जाएगा अब देखिए 10% हमारा 50 है तो 5% कितना होगा 50 का half कर दें कितना हो जाएगा कितना आजाएगा 75 यहां से हमारे पासा आजाएगा तो यहां से यह तरीका भी यूज़ कर सकते हैं या फिर हमने पहले तरीका बताшт DANIEL वह कर शक्ते जो भी आपको अच्छा लगे वह आप यूज़ कर शकते हैं और हम देखते कि दोस्तों percentage के अंदर क्या आता है अब देखे एक और जो most important चीज वाती है डियाई के अंदर बहुत बार common जो चीज है वो क्या होता है कि उसके अंदर ये पूछा जाता कि पिछली वार से अब की वार में कितना कितने प्रतिशत की विरिद्धी हुई इस तरह के कोशन आपने देखेंगे देखें यहां पर कोशन नमर 9 यह हम पढ़ने की कोशिश करते हैं सन 2005 में विद्यूद उत्पादन 500 मेगावाट था 2005 में कितना था 500 मेगावाट था 2009 में 800 मेगावाट हो गया 2005 से 2009 में विद्यूद उत्पादन में हुई वर्धी प्रतिशत बताईए यानि कितने प्रतिशत जो विद्यूद है वो बढ़ी है वो हमें बताना कितने पर्षें तो इसको हम कैसे करेंगे इसका जो formula होता है दोस्तों यहाँ पर इंगलिस में भी देख सकते हैं इसमें होता है फाइनल वैल्यू और माइनस में initial वैल्यू यानि कि जो अंतिम वैल्यू आपती है जैसे यह है हमारी 800 रुपए यह आखरी की वैल्यू है और फिर प्रारंभिक म देखिए इसको मैं यहाँ पर बिल्कुल असानी से आपको करके दिखा रहा हूं यह कोर्शन हम कैसे करेंगे अब जैसे कि इसमें दिया इसी के इंसार चलते ताकि आपको अच्छे से असानी से समझ में आ जाए यहाँ पर हम लिख लेते है 800 800 माइनस में initial वैल्यू कितनी है 500 डिवाइड वाई कितना है प्रारहमविक वैल्यू कितनी है दोस्तों हमरे पास 500 और मल्टिप्लाई वाई कितना है 100 ठीक है यह फॉर्मुला आपने यहाँ पर देख लिया अब देखते इसको सोल करने की कोशिस करते हैं एक मिनिट मैं इरेज कर देता हूं यहाँ पर यह अब देखिए इसके अंदर क्या होगा 800 में से जब हम 500 माइनस करेंगे तो क्या जाए दोस्तों हमरे पास 300 आ जाएगा 300 बटे में 500 मल्टिप्लाई वाई 100 अब देखिए 20 से हमारी 20 कट गई अब 5 से जब हम 300 को कट करेंगे तो कितना जाएगा 60 यहां पर आ जाएगा तो जो 100% electricity हमारी बढ़ ही है तो इस तरह से आप बिलकुल असानी से इस तरह के question कर सकते हैं और इस तरह के जो question है वो बहुत बार आगे आएंगे और आगे जो हम question करेंगे उनके अंदर मैं आपको दिखाऊंगा कि यह question किस तरह से है किस तरह से हमें solve करना है और उसके बाद है दो हम एक दूसरे को करते तो उसके बाद जो final जो value आते है उसे हम ratio कहते हैं देखी यहाँ पे जैसे यहाँ पे दिया वायों इन्होंने सुनिल एक सपता में 900 रुपए कमाता है और राहूल एक सपता में 600 रुपए कमाता है तो दोनों की कमाई का अनुपात क्या होगा वो हमें बताना है अब देखी इसके लिए हम क्या करते हैं जो हमें value दी हुई है उन दोनों को divide करते हैं और फिर हम निकालते कि क्या उनका अनुपात है यहाँ पे हम क्या करेंगे 900 डिवाइड वाई 600 इसको जहां तक कट हो रहे हैं वहां तक हम इसको काटते जाएं हैं दो 0 से 2 0 अनुपात 2 की value आ जाएगी तो सुनिल और जो राहुल वो तीन अनुपात 2 के अनुपात में कमाई करते हैं तो इस तरह से हम अनुपात निकाल सकते हैं तो दोस्तों यह थे आज कि हमारे कुछ basic formula trick DI को करने के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी थे हमारे लिए और अगर को कुछ confusion है तो आप हमें WhatsApp मैसेज कर सकते हैं WhatsApp नमबर हमारा यह है यहां पर आप मैसेज कर सकते हैं हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी-पूरी कोशिश करेंगे तो दोस्तों आज के लिए वसी एंटी यूजिस नेट यानि निमीजिनेट डाउलोड इट उन नहीं निकलते हैं तो दोस्तों अब डियाई का होगा डर खतम पिल्कुल 100% यह वीडियो आप पूरा देखना दोस्तों अब डियाई तो क्या डियाई का बाप भी आएगा दोस्तों इस वीडियो में हम आपको 21 जून 2019 का जो एक्जाम हुआ है उसके अंदर जो डियाई के क कोशन आये हैं वो हम आपको करके दिखाएंगे इस वीडियो में आप देखना कि आप कितने असानी से कितने असानी से कोशन को निकाल सकते हैं और मैं पूरे विश्वास के साथ कहता हूं दोस्तों अगर आप यह वीडियो पूरा देखते हैं तो आपके डियाई के कोशन ब के अंदर वो निकल जाएगा ये देखना ये देखिए दोस्तों ये 21 जून 2019 को एक्जाम आया था उसमें ये कोश्चन है सबसे पहले जो डियाई का कोश्चन होता दोस्तों उसमें जो स्टेटमेंट दी हुई होते हैं जो फिगर दी होते हैं टेबल वो हमें समझना बहुत ज 12 बेचे गए विभिन परकार के LED टेलिविजन सेटों की संख्या लाखों में दिखाती है अब देखिए इसके इंदर क्या है कि यहां पर अलग-अलग टेलिविजन सेट दिये जिनकी स्क्रीन है 22 इंची 24 इंची 32 इंची 40 इंची और 99 इंची दी हुई है और यह यहां पर इंची इंची दी है कि 2012 में 24 इंची टेलिविजन वो कितने बिके थे तो यह सबी इंच दी है तो यहां से आप ग्राफ देख सकते हैं और यह टोटल 7 इंची यहां पर हमें दिये हुए है ठीक है यहां से हमें यह समझ में आ गई है टेवल अब इसी बेस पे हमें कोशन करन इसके आए है इसके इंदर इन्होंने कहा है कि सभी सात वरशो में 49 इंच अकार के टेलिविजन सेटों के कुल बिकری कितनी है यह हमें बताना है यह देखिए इसमें देखते कि 49 इंच कुन शाओक दोस्टो यह है हमारे पास इसकी कुल बिकری हमें बतानी है यानि कि 2012 से लेक हमें इनका पलस करना है जोड करना है अब देखिए इस कोशन को जल्दी से जल्दी कैसे करें यह बात यहां पर आती है यहां पर काफी जो दोस्त है वो क्या करेंगे ट्रेडिशनल मेथड लगाएंगे और आप वो ट्रेडिशनल मेथड भी लगा सकते हैं जैसे आठ जोडा फिर 6 जोड़ा फिर 5 जोड़ा इस तरीके से करके वो try additional method भी लगा सकते हैं जो आपको stable करें और एक मैंने तरीका आपको बताया था कि किस तरह से हम addition करते हैं तो उस हिसाब से हम देखते हैं मैंने आपको बताया था कि आप एक beach की संख्या ले लीजिए कोई भी beach की संख्या ले लीजिए तो मैं यहाँ पर 120 जो है वो beach की संख्या ले लेता हूं और उनमें देखता हूं कि कौन कितना ज्यादा है कितना कम है अब देखे 118 है 118 क्या कि दो कम है 136 प्लस 16 लेख लिए हमने 145 है वो 120 से कितना है 25 ज्यादा है तो यह पलस के 25 लिख लिए इस तरीके से ह हमने सारे के सारे लिख लिए यह देखिए 100 है 120 से क्या है कि 20 कम है तो यह यहाँ पर मैंने लिख लिया अब हम क्या करेंगगे जो प्लस के माइनस के जो कट रहे उनको हम काट देंगे यह देख Porsche 35 से यह हमारा 35 कट गया और उसके बाद में देखिए जैसे हमारे पास यह है पलस के 10 है और यह माइनस के 20 है तो यहां से क्या रहे जाएगा माइनस के 10 ही हमारे पास रहे गया अब देखिए यहां पर माइनस के 2 है यह पलस के 16 है तो यहां पर कितना रहे जाएगा पलस के 14 है यह हमारे पास रहे गए अब देखिए हमारे पास 3 चीजे रहे गई एक तो प्लस के 14, प्लस के 25, माइनस के 10, अब देखे, ये हम फिर से काट देते, माइनस 10, जब हम प्लस के 25 में से माइनस करेंगे, तो यहाँ पर कितना रह जाए, हमारे पास 15 रह जाएगा, अब हमारे पास क्या रह गया, प्लस के 15 और प्लस के 14, यह कितने हो जाएंगे, हमारे पास 120 माना था और ये कितने हैं ये 7 हैं दोस्तों यहां से लेकि यहां तक है 120 गुरा में 7 12,7,84,840 पलस में 29 ये हम कर देते हैं 9,6,8 ये कितना हो गया दोस्तों 819 तो 819 किस के इंदर है ये उप्शन नमबर 4 के इंदर दिया हुआ है तो देख लो दोस्तों आपके सामने कितना जल्दी मैंने फटाक से ये कर दिया तो इसी तरीके से आप भी कर शकते हैं और ये तो मैंने आपको समझाने के लिए इतना टाइम लिया है अगर मैं खुद अपने हिसाब से करता तो बहुती जल्दी इसको कर पाता तो इसलिए मैं कहा हूँ दोस्तों कि आप ये तरीका भी यूज़ कर सकते हैं ये मैंने आपको पहले भी बताया था और इस तरीके से आप बहुती जल्द सम कर सकते हैं अडिशन कर सकते हैं जोड सकते हैं किसी भी संख्या को तो जैसा भी आपको सही लगे वो तरीका आप यूज़ कर सकते हैं लेकिन इसको आप ट्राइ करके जरूर देखना तो चलिए दोस्तों अब हम अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है हमारा 32 32 नमबर इसमें इन्होंने कहा है कि 2013 की तुलना में 2017 में 32 इंच LED टेलिविजन से टो की विक्री में अनुमानित परतिसत वृद्धी या कमी क्या थी अब देखे इसने क्या कहा है सबसे पहले 32 इंची 32 इंची कौन सा यह है हमारा इसके अंदर 2013 2013 का क्या है दोस्तों यह है 112 और फिर 2017 2017 में क्या है 115 यह कह रहा कि 2013 से 2017 में जो हमारी विक्री हुई है उसमें बढ़ी है या घटी है वो हमें बताना है और परतिसत बताना है हमें और इसका मैंने एक फॉर्मूला बताया था दोस्तों मैंने बताया था कि Final value माइनस में Initial value final value मतलब 2017 की value initial value मतलब 2013 की value बटे में initial value initial value मतलब यानि कि सुरू की जो value है 2013 की 112 गुना में हमने क्या किया था so यहाँ पे किया था यह मैंने आपको जो इससे एक वीडियो छोड़ के पहले वाली जो वीडियो थी उसमें मैंने आपको बताया था percentage, average, ratio किस तरह से हम निकालते हैं तो आप चाहे तो वीडियो देख सकते हैं वो वीडियो देखने के बाद आप बिलकुल असानी से डियाई के question निकाल सकते हैं अब देखिए इस formula के base पे हम किस तरह से यह करें सबसे पहले हम 117 है 175 में से minus करेंगे, 112 को minus करेंगे और फिर 112 गुना में 100 यहाँ पे करेंगे अब सबसे पहली बात यह आती है कि 175 में से 112 आप कर लेजिये मैं कर लेता हूँ कितना आएगा जब हम 175 में से 112 करते तो यह आ जाएगा दोस्तों हमारे पास 63 यहां पे आ जाएगा अब देखे 63 हमारे पास आ गया 115 में 112 माइनस किया 63 बटे में 112 गुरा में 100 अब देखी इसको जब आप sol करेंगे यानि कि solution करेंगे इसको cut वगरा करेंगे तो यह यहां पे हमारे पास आ जाया 56.25 हमारे पास आ जायेगा अब यहां पे यह बात आती है दोस्तों 56.25 हमारे पास आ गया तो हम option number 2 पे क्लिक करें या फिर 3 पे क्लिक करें अब देखी हम 2 का जो option number है वो ही right करेंगे क्योंकि यह 25 है दोस्तों point 25 है point 25 को हम 56 के क्रीब ही मानेंगे अगर यह point 50 से ज्यादा होता जैसे point 60 होता तो हम 57 मान सकते थे तो यहां से इसका जो right answer होगा दोस्तों option number 2 होगा तो देखो दोस्तों कितना असान question है कितने दो question किये हमने अभी तक दोनों के दोनों question कितने आसान है और आप लोग वैसे ही डियाई से डरते हैं और आगे अब हम तीन question और करने वाले वो भी आप देखना कितने असान question है तो चलिए दोस्तों अब हम अगला question देखते हैं यह हमारा question number 30 है इसके अंदर इन्होंने कहा है कि किसा कार के अलेडी television set की बिक्री सभी सालों में सबसे ज्यादा है अब देखिए इसमें हमें सभी television set देखने है कि यह जैसे यह television set है इन में से कौन से television set की बिक्री सबसे ज्यादा हुई है सभी सालों में यह सभी सालों के जोडने है अब यहाँ पर एक जो ट्रिक यूज़ करनी है वो देखिए हम क्या ट्रिक यूज़ करेंगे कुछ दोस्त क्या करेंगे कि यह सभी के सभी जो सेट है इनका जोड करेंगे जैसे उनेंच इनच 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 ये रहा और उन्हें चास इंची ये रहा यानि कि ये चार दिये हुए हैं तो हम 40 इंची को भूल जाएंगे एक टाइम के लिए उसके बाद हम कोशन करने की कोशिस करेंगे अब देखिए इन चारों के अंदर हम कैसे डिफाइन करें कि किसके सेट सबसे ज़्यादा बिके हैं किसकी बिक्री ज़्यादा हुई है देखिए इसका तरीका भी मैं आपको बताता हूँ देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो मैंने आपको बताया कि आप सबसे पहले इंडिगेट कर लेजी हमें क्या क्या निकालना है यह हमने चारों को मार्क कर लिया यहाँ पर देख सकते हैं आप उसके बाद हम क्या करेंगे डियाए के अंदर सबसे पहले हम अनुमाल लगाने की कोशिश करते हैं अब यह देखे 24 इंची टेलिविजन सेट लेते हैं इसके अंदर जो 100 से कम है वो यह देखे 85 है 70 है 95 है और इसके अंदर 22 इंची के अंदर 85 है और इसके अंदर 85 एक बार आया है लेकिन 24 इंची के अंदर तीन बार जो डिजिट है वो 100 से कम हुई है 100 से कम विक्री हुई है यहाँ पर हम देख सकते हैं तो ये जो होगा दोस्तो 24 इंची ये तो सबसे कम हो जाएगा और यहाँ पे हमें क्या बताना है सबसे ज्यादा निकालना है तो ये हो जाएगा हमारा सबसे कम हो जाएगा तो इसको हम ऐसे छोड़ देंगे ये हो गया हमारा नेगलेक्ट हो गया और उसके बाद में जैसे ये अब देखिए यहाँ पे इनकी digit आप थोड़ा सा ध्यान लगा के देखिए यह digit है 100 है 106 है 115 है 100 है और 115 है 125 है यानि कि 125 और 15 100 से उपर इनकी नहीं गई है लेकिन 32 के अंदर जब हम आते तो यहाँ पे देखिए 124, 112, 160, 145, 115, 170 तो यहाँ से हमें ओटोमेटिक तरीके से पता चल रहा है कि 22 इंची से 24 इंची से सबसे ज़्यादा विकरी किसकी हुई या 32 इंची की हुई है अब बात आती है 32 इंची रहे गया हमारा एक रहे गया इंची इंची रहे गया अब देखिए अब इन में भी कंपेर करके देख लिजिए यहाँ पे 124 है यहाँ पे 118 यहाँ पे 126 है यहाँ पे 85 यहाँ पे 145 है चलिए यह दो तो थोड़ी सी ज़्यादा इन में फिर देखिए यहाँ पे 50 है 145 है यह 100 है यह 135 है यह 130 है यह 170 है यह 115 है तो इन से भी आप देख सकते हैं कि यह जो 32 है 32 की जो डिजिट है वो कही न कहीं ज्यादा हमें लग रही है तो और अगर आप अपना डाउट कलियर करना चाहे तो इन दोनों को एड भी करके देख सकते हैं अगर आनसर है वो बिल्कुल प्रफेक्ट निकलना चाहिए तो प्रफेक्शन के लिए आप इन सभी डिजिट को पलस करके देख सकते हैं और इसकी जो डिजिट है वो हमने पीछे पलस की थी वो आई थी 809 तर आई थी तो यहां से आप इस तरह से बिल्कुल असानी से कोशन निक किये जाते हैं तो दोस्तों यहां से आप देख सकते कि जो हमारा आंसर आएगा आंसर आएगा 32 32 इंची टेलिविजन सेट यहां से हमारा आंसर निकल जाएगा तो दोस्तों आप देख सकते कि किस तरह से हमें जल्द से जल्द आंसर निकालना और कितना असान हमारा डियाई है तो दोस्तों एक और चीज जो हमें यहां पर ध्यान देने वाली है वो यह है कि कई वार हम अनमान लगाते तो वह अनमान गलत भी हो सकता है तो अगर आपको कहीं भी किसी भी तरह का कोई डाउट हो किसी जोड हम कर रहे हैं जैसे कि हमने बताया था कि 22 और 20 इंची में 32 जैसे वैसे तो मैंने यह डिजिट दिखा दी कि यह सो से देखे कितना कम है 50 से कम है 70 कम है 95 कम है यह सारी चीज़े मैंने आपको दिखा दी लेकिन फिर भी कहीं न कहीं आपको डाउट हो तो आप एक बार उनको पलस करके देख लीजिए ताकि आप बिल्कुल श तो उनका अच्छे से जोड करके उसको करने की कोशिस कीजिए और ये आप तब कीजिए जब आपके पास एक्जाम के अंदर ज्यादा टाइम हो तब आप अच्छे से जोड करने की कोशिस कीजिए अगर आपके पास टाइम बहुत कम है बहुत कम टाइम है तो आप अनुमान पर ही चलिए चलिए दोस्तो अब हम अगला कॉशन देखते हैं यह देखिए दोस्तो यह हमारे कोशन नमबर 34 है इसके इंदर इनलों ने कहा है कि सन 2013 और 2018 सबसे पहले 2013 और 2018 किसके इंदर 24-40 इंची के इंदर 40 इंच यह हो गया सन 2013-2013 का हमारा यह हो गया और 18 18 का हमारा यह हो गया सन 2013 और 18 में बिकने वाले 40 इंच के टेलिविजन सेटों के संख्या में अंतर क्या है अब देखिए अंतर पूछा वाई इनों ने अंतर बिल्कुल असान है दोस्तों 110 में से माइनस 94 कर दीजिए यह कितना आ गया 16 आ गया हमारे पास अब से पहले ही हमने एक चीज पढ़े थी आपको दिखा देता हूं असायद आप भूल गए हों यह देखिए शरू के अंदर यह था हमारा यहां पर इनोंने दिया लाखों में शंख्या के दोस्तों लाखों में है संख्या लाखों में दी हुई है तो हमारा जो यह आंसर जो आ या ए है ए है हमारा दोस्तों यहां से आप देख सकते हैं एकाई धाई सेक्ड़ा जार दस जार लाख दस लाख यानि कि 16 लाख जो अनसर है वो उप्सन नमबर ए में दिया हुआ है तो आप बताईए दोस्तों कितना आसान कोशन आप क्यों डरते हैं आप खुद अपना कमेंट बॉक्स में जबाब जरूर देना कि क्या आपको अभी भी डियाई से डर लगता है या नहीं लगता अगर आपको डर नहीं लग रहा तो आप बताईए सर की हमें डर नहीं लग रहा एंड थैंक्यू और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे न तो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर किया करो दोस्तों और इसो शेयर भी किया करो और कमेंट बॉक्स में अपना जवाब ज़रूर दिया करो कि आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है ताकि हम आपसे प्रेरित होके और भी अच्छे अच्छी वीडियो बनाएं तो चलिए दोस्तों अब हम एक और लास्ट कॉशन देखते हैं जिससे आपका डियाई से बिल्कुल डर खतम हो जाएगा अब देखिए दोस्तों यहाँ पे इन्होंने क्या कहा है किस एलेडी टीवी सेट के लिए सभी साथ वरसों में कुल बिकरी नियुनतम है अब पहले हमन हम क्या करेंगे दोस्तों वही काम करेंगे जो हम करते हुए आ रहे हैं कि इसमें सब से पहले जो आप्सन है आप्सन देखेंगे कि क्या-क्या दिये है अब देखीए यहाँ पर 32 है 32 इन्होंने छोड़ दिया और 32 हमने क्या निकाला था यह सबसे ज़्यादा विकरी हो रहा था तो यह इन्होंने अलग से निकाल दिया अब इसमें यह कोशन किस तरह से करेंगे मैं आपको बिल्कुल असान तरीके से बताता हूं देखिए इसके अंदर हम क्या करेंगे वह देखिए दोस्तों हमें एक चीज ध्यान में रखे हमें कम वाला देखना जो कम है सबसे ज्यादा कम है वो हमें देखना है यह देखिए यह 85 है यह कितना कम है यहां से यह हम अप्रोक्सिमेटर लगा के चल सकते हैं यह हमारा 70 कम है यह फिर है 36 कम है फिर है यह हमारा 18 कम है यानि कि 60, 36, 18 इतना कम हो गया आगे देखते हैं ये ज्यादा कितना है ज्यादा भी देखिए ये 15 ज्यादा है और फिर यहाँ पे कितना ज्यादा है ये है हमारा 55 ज्यादा है और फिर ये कितना ज्यादा है 25 और 35 ज्यादा है तो यहाँ से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ज जो हमारा कम जो होगा वो ये होगा दोस्तों देखे दोस्तों यहाँ पे हमारे सामने एक डाउट क्रेट हो रहा है कि 22 और 24 में से किसकी विक्री जादा हुई है किसकी कम हुई है यह सही से हम पता नहीं लगा पा रहे तो इसके लिए हम अपना डाउट क्लियर करने के लिए ए कितना है पलस के 15 यह हमने 15 लिख लिए ज्यादा है और यह कितने है दोस्तों यह है हमारे 30 और यह है पलस के 45 ज्यादा और उसके बाद में है यह है पलस के 30 ज्यादा ठीक है और यहां पर माइनस में कितने है यह देखिए माइनस में यहां पर हम लिख लेते हैं माइनस के कितन ये है 54 और 15 में कितने हो जाएंगे दोस्तो ये approximation पे हमें चलना होता दोस्तो ये है हमारे 70 यहाँ पर minus के लिख लिए और फिर है 100 ये कितना है 36 यानि की मिनस के 36 यहाँ पर हमने लिख लिए तब उसके बाद में है ये है 106 106 124 से कितना कम है यह है 18 कम है दोस्तों यह हमने यहाँ पर 18 लिख लिया अब देखिए यहाँ पर माइनस के 36 माइनस के 70 और माइनस के 18 और यहाँ पर कितना है यहाँ पर यह देखिए 15 और 45 15 और 45 को करेंगे तो कितना आजाया दोस्तों हमारे पास यह आजाया हमारे पास 60 आजाया इन दोनों का आगया 60 और यह है हमारे पलस के 30 अब देखिए इसके अंदर क्या हो गया 30 और 60 यह हो गया 90 हो गया और इसके अंदर देखिए 90 तो यह हो गया 106 तो यह हो गया हमारा और 18 यह हो गया तो यानि कि यह माइनस की ज्यादा है यह जो है दोस्तों यह जो 22 और 24 के अंदर 22 जो है यह इसकी बिक्रिस सबसे कम होगी यहां से आप निकाल सकते हैं और एक और जो दूसरा तरीका मैं आपको जैसे बताता हुआ आ रहा हूं ट्रेड सुरू से जिस तरीके से पलस करते हुए आ रहे हैं 85 को पलस कर लिजिए 100 को 106 को 115 को इन सभी को पलस कर लिजिए इसको पलस कर लिजिए और इन दोनों में देख लिजिए कौन जयादा है कौन कम है यह तरीका भी आप यूज कर सकते हैं क्यूंकि जो मैंने अभी तरीका बत तो इसके अंदर क्या आया हमारा यह बाइस है यह 24 से कम है अब बात आती है चालिस और इस तरीके से आप कम देख सकते इसमें देखे उने चालिस और चालिस कम हो जाएगा उने चालिस से ठीक है और अब हमारे पास क्या बच गया दोस्तो एक 22 बच गया और एक हमारे पास 40 बच गया अब इन दोनों के इंदर देखिए कौन कम है और कौन ज्यादा है अब देखिए ये 85 112 से कम है ठीक है ये बड़ा हो गया 94 से बड़ा हो गया और 106 है फिर ये कम है फिर 115 ये ज्यादा है फिर 100 है ये भी ज्यादा है 85 से और फिर 115 ये भी ज्यादा है और 125 है ये भी ज्यादा है है चालिस वाले डिजिट से तो यहां से आप क्या कह सकते कि जो 40 के जो सैट है वो सबसे कम विक्री हुई है चालिस वाले सैटों की सबसे कम विक्री हुई है और आप देख लेना दोस्तों यहां पे आप निकाल के देखना अंसर निकाल के अंसर गलत भी हो सकता है दोस्तों ये अंसर गलत है आप सही से देखना इनका जोर्ड करके देखना 22 का 24 का 49 का और देखना कि इसका अंसर 3 आ रहा है या 4 आ रहा है आप सभी अपने अपने जवाब है कमेंट वोक्स में जरूर डालना ताकि हमें पता चल सके कि आपको कितना जुडर है वो काफी हद तक निकल गया होगा और एक और वीडियो भी हमने बनाई थी दोस्तों कल इवनिंग को बनाई थी उसके अंदर भी हमने जून 2019 का पेपर करवाया था उसके अंदर भी आप देख सकते कि कितने आसान कुश्चन आये थे और किस तरह से हम आसानी से कर कर सकते हैं तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं ये दोनों वीडियो देखने के बाद आपके अंदर डियाई का जुड़र है वो काफी हद तक खतम हो जाएगा तो दोस्तों अगर आपको अभी वी किसी वी तरह की कोई प्रोब्लम है तो आप हमें कमेंट वोक्स के जिर इसके साथ वाली हैं इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको और टैन यूनीट के वीडियो देंगे ड 9 तक टीजिंग के अलग देंगे और अल्गयो कमुणिकेशन कीन कालाइंगे इस तरह से सभी यूनीट के वी प्रोब्लम ही बिलेंगे इसके साथ भी देंगे इसके साथ दोस्तों फरी में हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक ओल्ड इर कोशन पेपर सैटेंड भी देंगे विद अंसर थी और इसके साथ दोस्तों हम आपका लाइव मोक टेस्ट लेंगे यूटूब पे तो दोस्तों अगर आपको एक और से जोईन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी से वर्टसपर नमर पर मैसेज कीजिए या फिर लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है तो हमारा मीसन है कि आपके अंदर जो डर बैठा हुआ है उस डर को निकाल दे तो उसी डर की कड़ी में ये हमारी तीसरी वीडियो है इस वीडियो में आप बिलकुल असानी से देखना कि किस तरह से हमें कोशन करने है तो दोस्तो ये वीडियो पूरा देखना और ध्यान से देखना क्योंकि इस वीडियो से आप बिलकुल असानी से सीख जाएंगे कि D.I.E. के अंदर जो percentage विगर है वो किस तरह से निकलती है तो चलिए दोस्तो अब हम सुरुआत करते हैं हमारी वीडियो की दोस्तो ये जो question है हमारा ये आया था 2014 के अंदर आया था दिसंबर 2014 exam के अंदर देखे दोस्तो D.I.E. का जो question होता है उसके अंदर सबसे पहली बात ये होती है कि उसकी जो statement है statement हमें ध्यान से पढ़नी होती है यहाँ पे देखे इन्होंने क्या दिया हुआ है दोस्तो यहाँ पे दिया हुआ कि विभिन छेतरों से किसी देश के carbon dioxide यानि कि CO2 उत्सरजन निमल लिखित तालिका में दिये गए है यह यहाँ पे तालिका दी गई है और यह जो तालिका है दोस्तों यह million metric ton के अंदर दी हुई है और इसी के वेस पे दोस्तों हमें यह question करने है चलिए अब हम आगे question देखते कि इस वेस पे किस तरह से question आए है यह देखिए दोस्तों यह सबसे पहला question इन्होंने दिया हुआ है कि वर्स 2005 से 2009 के दौरान विद्यूत छेतर से CO2 उत्सरजन की परतिसत्ता व्रिधिक क्या है वो हमें बतानी है देखिए statement पे ध्यान दीजिए इन्होंने कहा है कि 2005 से 2009 2005 हमारा यह है और 2009 यह है इसके अंदर देखिए विद्यूत अक्षेतर विद्यूत कौन से हमारा यह है अब देखिए इसके अंदर एक तो आता हमारा 501 आता है हमारा 800 अब इसमें यह बताना कि जो वृद्धी हुई है वो कितने प्रतिशत वृद्धी हुई है और इसका मैंने एक formula बताया था दोस्तो डियाई की जो basic चीजे होते हैं उनके बारे मैंने एक वीडियो बना रखे वो वीडियो आप देख सकते हैं वो वीडियो आप जरूर देखना दोस्तो उसके अंदर हमने basic चीजे बताई है जिस पर हमारी पूरी की पूरी डियाई टिकी हुई होती है तो दोस्तो जो मैंने आपको formula बताया था वो formula क्या था कि final value minus में initial value बटे में initial value multiply by 100 यह थी हमारी formula इसके अंदर देखिए final value क्या है हमारे पास final value है 800 minus में initial value कितनी है दोस्तो 500 है बटे में यहाँ पे हमारे पास क्या जाएगा initial value कितनी है दोस्तो 500 है यहाँ पे और गुना में क्या जाएगा गुना में 100 यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा अब देखिए 800 में से 500 जाएगा तो कितना रह जाएगा हमारे पास 300 यहाँ पे रह जाएगा अब देखिए मैं करता हूँ इस question को यहाँ पे कर लेता हूँ देखिए यहाँ पे 800 माइनस में 500 बटे में 500 गुना में 100 हमने कर लिया अब देखे ये रहे गए हमारे पास 300 बटे में 500 गुना में 100 अब देखे 2-0 से 2-0 कट गी और 5 से क्या कटेगा दोस्तों ये 300 को कट करें तो ये आ जाएगा 60 आ जाएगा तो यहां से जो हमारी value आएगी वो क्या आएगी दोस्तों 60% यहां से हमारा answer आ जाएगा तो ध्यान से एक बार फिर से देख लेजिए दोस्तों जब 2 हमारे पास year दी गई हो जैसे 2005 से 2009 के बीच में परतिसत वृद्धी निकालनी हो तो हमें क्या करना होता है जो सबसे last में जो value जो year दी हुई होती है यानि कि final value यानि कि 800 minus में initial value जो हमारी पहले value दी होती है वो इन परतिसत वृद्धी निकालनी है तो दोस्तों यहां से आप देख सकते कि कितना असान हमारा question है और अब हम अगला question देखते दोस्तों यह अब यह question देखे दोस्तों वर्स 2005 से 2009 के दोरान CO2 उत्सरजन में किस अक्षेत्र में अधिक्तम वृद्धी दर्ज की गई अब देख कि केवल और केवल विद्धुत अक्षेत्र से निकालनी थी लेकिन यहां पे क्या है यहां यहां पे हमें यह निकालना कि किस अक्षेत्र से तो हमें सारे के सारे अक्षेत्र देखने है अब देखे इसमें जो सबसे पहला जो point आता है वो यह आता है कि option में देखे दोस्तों option में हमें क्या क्या दिया गया है विद्यूत दिया गया है यह हो गया उध्योग है यह हो गया वनिज्य है यह हो गया और क्रिश्य है हमारे पास यह हो गया यह चार दिये गया है तो इनका हमें पता करना है तो इनका पता करने के लिए क्या करेंगे दोस्तों वही formula जो मैंने फिर हमें क्या करना है साधे चार्शों में से 200 माइनस करेंगे और बटे में क्या करेंगे बटे में 200 करेंगे और गुना में 100 करेंगे तो इस तरह से हम निकालेंगे चलिए मैं आपको यह दिखा देता हूं किस तरह से पूरा निकलेगा यह देखे दोस्तों यहाँ पे पूरा परतिसाट आजएगा फिर वानिजी अक्षेत्र की बात हो रही है यहां पे इसमें क्या होगा 320 माइनस में 150 यह देखिए 320 माइनस में 150 बटे में 150 गुना में 100 तो यहां पे यह हमारी वैल्यू आ जाएगी इसी तरह से क्रिक्षी अक्षेत्र का निकालेंगे दोस्तों 200 माइनस में 80 और बटे में 80 गुना में 100 तो इस तरह से यहां पे हमारे पास इसका जाए 150 परतिसाट और अब इसमें हमें बताना था अधिक्तम वृद्धी बतानी थी अब देखिए अधिक्तम वृद्धी किसमें हो रही है दोस्तों यह हो रही है हमारे क्रिशी अक्षेत्र में हो तो दोस्तो इस तरह से आप बिलकुल असानी से निकाल सकते हैं सबसे पहली बात यह है दोस्तो हमें उसका तरीका पता होना चाहिए कि किस तरह से कोशन को हमें निकालना है तो दोस्तो हमें पता सलगा है कि किस तरह से कोशन निकालना है चलिए अब हम अगला कोशन देखते कि अगला कोशिन किस तरह伊से करेंगे अब यह देखिए दोस्तों इसमें इन्होंने क्या कहा है वर्स 2005 से 2009 में CO2 का कुल उत्वो सरजन किस परतिसत तक बढ़ा है यह हमें बताना है दोस्तों अब देखिए सन 2005 से 2009 2005 यह हो गया 2009 तक CO2 का कुल उत्सरजन हमें कुल टोटल बताना है दोस्तो टोटल का मतलब है कि यह जैसे विद्धुतु द्योग यह सभी हमें पलस करना है यहां से यहां तक यहां से यहां तक यह दोनों के दोनों पलस करने है और फिर हमें देखना कि कितना परतिसत बढ़ा था देखी दोस्तों इसके अंदर हम क्या करेंगे पहले 2005 का कुल करेंगे टोटल करेंगे उसके बाद 2009 का टोटल करेंगे और फिर इनकी परतिसत निकालेंगे चलिए ये कोशन भी मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आजए अब देखी इसके अंदर क्या होगा सबसे पहले जो हमारा 2005 दिया हुआ है दोस्तों ये देखी 2005 दो हजार पांच में जितनी भी हमारी ये वैल्यू है इन सभी को हम पलस करेंगे ये देखी ये पलस किया पलस करने पर हमारे पास आजएगा 2030 यहाँ पर आजएगा फिर जो 2009 की जो जितनी भी वैल्यू दी हुई है हमारे पास इन सभी को हम पलस करेंगे तो ये आजएगा 1950 आजएगा अब देखी इन दोनों में हमारे पास व्रिध्धी हुई है दोस्तो एफ माइनस आई बटे में आई गुना में सो जो हमारा फॉर्मूला था और उसी फॉर्मूले के अंदर ये रखा हुआ है तो यहां से हमारी जो व्रिध्धी होगी वो हो जाएगी दोस्तो 89.32 89.32 यहां से हमारा अंसर आजएगा यानि कि option number A हमारे यहां से अंसर आ जाएगा यह दोस्तो यह हमारा अंसर आ जाएगा तो इस तरह से आप बिल्कुल असानी से कोशन कर शकते हैं अब चलिए दोस्तो अगला कोशन देखते हैं यह देखिए दोस्तो इसके अंदर यह कहा है कि विद्यूत अक्षेत्र में CO2 अब देखें विद्यूत अक्षेत्र में CO2 उत्सरजन की ओस्त वार्षिक वरिधी दर क्या है अब ये थोड़ा सा समझने वाली बात दोस्तों इसके अंदर क्या कहा है कि इसने कहा है कि वार्षिक वरिधी दर क्या है वार्षिक वरिधी दर हमे देखना है अब देखिए ये बात कर रहा है विध्युतक चेत्र में ये हो गया और इसके अंदर ये सारी के सारी एर का देखना अब देखिए सबसे पहले हम एक छोटी सी चीज देखते हैं दो हजार पांच से दो हजार चे में जब गए तो ये देखिए यहां पर विरिधी हुई फिर छेसो से سाट सो से सात्सों फिर सातसों से आठसों यानि कि इनके अंदर औस सत्फ प्रतिसत वृद्धी कितनी हुई वो हमें निकालना है तो इसके अंदर क्या करेंगे दोस्तों सबसे पहले हमें ये निकालना है कि 500 से लेके 600 में इसमें कितनी प्रतिसत वृद्धी हुई फिर 600 से 600 में कितनी हुई और फिर 600 से 700 में कितनी हुई फिर 700 से 800 में कितनी हुई इन स सभी की हम परतिशत विरिद्धी निकालेंगे और फिर उसका average निकालेंगे चलिए मैं आपको यह दिखा देता हूं किस तरह से होगा यह देखी इसके अंदर हम क्या करेंगे दोस्तो सबसे पहले अब इसके अंदर क्या है दोस्तो इसके अंदर वही है जो हम पीछे करते यह गलती से लिखा गया तो सो आएगा हजार यहां पर गलती से लिखा गया यह सभी में हजार है ना हजार नहीं है यह सो है हंडर आएगा यहां पर गलती से एक हजार एक जिरो फाल तो इसमें लग गई तो दोस्तो इस तरह से हम सभी में निकालेंगे जैसे अगर हम बात क करें कि 6 से 7 का हमें निकालना तो इसके लिए हम क्या करेंगे 6,500 माइनस में 600 बटे में 600 multiply by 100 इस तरह से हम इसको करेंगे और यहां पर दिया हो यहां पर भी आप देख सकते तो इस तरह से इन सभी का हम करेंगे, यहाँ पे हमारा क्या आगया, सबसे पहले 20 परतिसत आगया, फिर 8.33 परतिसत आगया, फिर यह आगया, फिर यह आगया, यह सभी परतिसत, यह देखें, इन सभी परतिसत को यहाँ पे हम प्लस कर लेंगे, जोड लेंगे, और फिर 4 से इसको तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान देने किया हो सकता है कि जो question है उसके अंदर क्या कहा गया है और हमें किस तरह से इसको निकालना है और दोस्तों अगर किसी को भी इन में से कोई बात समझ में नहीं आई है हो सकता है किसी को difficulty हो किसी को कम समझ में आया हो तो वो हमें comment box के जरी ये बता सकते है और या फिर आप हमें दोस्तों जो हमारा whatsapp number है नीचे आप देख सकते हैं ये नीचे दिया हुआ है 870-83-21010 इस पे हमें message कीजिए अगर किसी को कोई बात समझ में नहीं आये तो हम आपके सभी सवालों का हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी पूरी कोशिस करेंगे चलिए दोस्तों अब हम सबसे लास्ट और आखरी कोशिन देखते हैं इसके अंदर क्या दिया हुआ है वर्स 2008 में कुल सियोटू उत्सरजन में विध्यूत अक्षितर का परतिसत योगदान क्या है अब देखे इसे समझने की कोशिस किजिए सबसे प पूरा का पूरा हमने प्लस किया प्लस करने के बाद दोस्तों हमें देखना कि उत्सरजन में विध्यूत अक्षितर का क्या योगदान है वो हमें देखना है चलिए दोस्तों इसका हम आपको सोलूशन दिखा दू ता कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए ये देखे दोस हम यहाँ पे नीचे कर लेंगे इन सभी का नीचे हमने टोटल किया और मल्टिप्लाइवाई 100 यहाँ पे किया 700 बटे में 1700 गुना में 100 जब इनको 20 से 20 कट करेंगे तो यह हमारा परतिस्थ कितना जाएगा दोस्तो 41.18 परतिस्थ हमारे पास यहाँ से आजाएगा तो दोस्तो यहाँ से आप इस तरह से बिलकुल असानी से कोशन कर शकते हैं और डियाई के अंदर सबसे बड़ी बात यह होती है कि हमें समझ में आना चाहिए कि हमें करना क्या है और किस तरह से करना यह हमें पता होना जरूरी है तो दोस्तो आज के लिए बचाएगा